मैंने अपनी लास्ट वीडियो में आप लोगों को बताया था कि मैंने अपने बड़े वाले टैंक के अंदर हैं कुछ चेंजिस की थी और डिसकस के साथ हमने शोड़ी थी एक मॉंक्स्टर फिश और एक एक्सपेरिमेंट भी था कि ये सच में रह सकते हैं डिसकस के साथ या तो जल्ले मैं आपको अपनी मॉंक्स्टर फिश दिखाता हूं अर्वान एक असी मॉंक्सर फिश है जो कि तॉ तो उसको अमने अपनी डिसकस एक एड़्े शादिया और मोड लेखिवन कोई बड़े बड़े शुके हैं अर्य ये बिख्तरीन चल देए इने इसकस को इन से बड़ी परिशानी नहीं है इन एडिसकस को तंग नहीं किया इन तो इसका तैंपरमेंट जो है वह बहुत जदा हाईली अग्रेसिव भी नहीं है और वह नॉन अग्रेसिव नहीं है क्योंकि वह है तो एक मॉंक्स्टर फिश बट एरवाना का तु सबसे चीज़े वह यह है उसका टेंपरमेंट का अल्लेसु भूकी ना हो तो दूसरी मश्लि है उसके मुह के साइस के नहीं हो अगर वह इस साइस की है कि वह से इजीली स्वैलो कर सकती है तो उन्त को पर टेक्ट कर दिए वरना बेवजा एर्वाना किसी को तंग नहीं करती एर्वाना के साथ रहने वाली कम्यूनिटीज में कभी भी आप मोली प्लैटी गपी चोटे स इसकी जो मिष्लिय है नहीं रख सकते क्योंकि अर्वाना उसको खा जाएगी और अर्वाना को मैं क्या फीडिंग करा रहा हूं नॉर्मली एर्वाना के साथ जो लोगों को प्रॉबलम होती है वह यह होती है कि यार हम नहीं लेके आये हैं और वह वीक तक 10 देस तक कुछ न किसी कवर करें जब या वह मर सकती है तो अवह मेरे displiय राय मेरे आपास एक से नहीं के लए ने की कि ए हैं और मैं उनको क्या देता है चेकन के जो HPC है讲 मतिया होता हऊ मैं लाम जो उनका बोबनाइजा haram कर देता हूं तो it's just like they just feel they are just insects or something अर्वाना का टेम्परेमेंट काने के वर किसा है कितना अग्रेशन है वो तो आप देखी चुके मेर वीडियो में दूसरी चीज डिसकस के साथ अर्वाना मैंने रखी विया और आप सोच रहे होंगे कि दोनों का अग्रेशन होगे वाटर्व तो नहीं डिसकस का जो वाटर का जो क्लामित है वो तकरीबहन हर मसली के लिए बहुत बहँतरी नहीं रहता है क्युके दिसकस अवर सेंसेटिव है बहुत हार्ट फिश है बेट बेडियों बहुत बहुत जल्दी कहले इसके परस्राइट की प्रब्लम जादा आती है फंगल इंफेक्षिंश बहुत जादा आता है तो इसलिए आपको डिश्कस का पानी जाह बहुत जल्दी चेंज करना वड़ता है वाटर क्वालिटी एची के करीब करीब है 28 to 30 degrees centigrade discuss के लिए बहुत अच्छा है प्लस एर्वाना का भी same temperature तो एर्वाना को डिसकस के साथ आने में कोई तकलीफ नहीं है और डिसकस को भी अर्वाना के साथ आने में कोई परिशानी नहीं है अर्वाना का लाइफ एक्सपेक्टेंस जो है वो है 10 to 15 years नॉर्मली कैप्टिव में एर्वाना 10 to 15 years तक सर्वाइब करती है और इसकी जो लैंथ है वो इस वक मेरे पास जो है वो तकरीबर कोई 10 इंचिस की है और इसका मैक्सिम साइज जाता है वो 3 to 4 feet तक जाता है और 3 to 4 feet के लिए ये टैंक मेरा वाच चोटा है मेरा तो टोटल टैं चाहिए होगा जब इसका साइज इंक्रीज हो जाएगा जहां तक मेडिकेशन की बात है तो मैं बॉबल्स यूज कर रहा हूं और ये मेट्रो कियर मेट्रो कियर दी वार्मिंग ले काम आती है और इससे जो इंटरनल फिश के लिए अगर कोई जन्रेट हो रहे होते हैं तो सब्सक्राइब दूसरी वाटर करनिशन के सेम मैं एकवसे फ्यूज कर रहा हूं नेचर कर यूज कर रहा हूं और और ऑनस्ली स्पेकिंग में अखो परज़ यूज कर रहा हो और वब बाइसन ट्रबल के यह बहुत अच्छे प्रोड़क्स आं बहुत अच्छी मेडिकेशन मेरे फिशेज पहले से जादा है पाने की वाटर कोलिटी पहत्रीन चल रही है मेरे पास इत के वाटर करिशनर के से पाकिस्तान में भी अब बबल जन्ट प्रॉबल्स के प्रोड़क्स है वह अवेलेवल हैं नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में लेंक भी दे रहा हूं इन के लिए इतना ही है फिर मिलेंगे अगली वीडियो में कुछ नई चीजों के साथ अपता के लिए मुझे जादत दें